आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Give scientific reason for the following statement. हमें साइंटिफिक रीजन देने स्टेटमेंट के लिए। हमारी स्टेटमेंट है fluid mosaic model of a biomembrane is considered better than the sandwich model. Fluid mosaic model जो होता है ये sandwich model से ज़्यादा अच्छा कंसीडर किया जाता है। ऐसा क्यों होता है? तो बायोमेम्ब्रेन क्या होती है? बायोमेम्ब्रेन का यहाँ पे मतलब है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का एक कैरेक्टरिस्टिक है क्या कि ये मेम्ब्रेन होती है सेमी परमिएबल नेचर में, सेमी परमिएबल होती है, मतलब जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, जितने भी आयंस हैं, सबको सेल के अंदर एज it is नहीं आने देती, केवल सेलेक्टेड जो आयंस हैं, सेलेक्टेड मॉलिक्यूल्स, मिनरल्स, केवल उन्हीं को अंदर आने देती है, इसलिए इस मेम्ब्रेन को बोला जाता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। अब जब बात चली इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तो साइंटिस्ट ने इसका स्ट्रक्चर भी निकालने की कोशिश करी, कैसे इसका स्ट्रक्चर होगा सेल्स के अंदर। तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर आया था sandwich model, जो कि दिया था डेवसन एंड डैनियली ने। ये जो sandwich model था, sandwich model, इस मॉडल के अकॉर्डिंग बोला गया था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो बनी होती है लिपिड बाइलेयर की, लिपिड बाइलेयर की। ये जो लिपिड बाइलेयर होती है ये होती है हाइड्रोफोबिक नेचर में, हाइड्रोफोबिक। अब इसका मतलब क्या होता है? हाइड्रो का मतलब क्या होता है? वाटर। फोबिक का मतलब क्या होता है कि जिसको डर लगता हो, फोबिक का मतलब जिसके साथ रहता ना हो, डर लगता हो, दूर भागना। तो इसका मतलब क्या होगा? रिपेल करना। फोबिक का मतलब हो गया रिपेल करना। तो हाइड्रोफोबिक का मतलब ये ऐसी लेयर होती है जो वाटर को रिपेल करती है, या जो वाटर रिलेटेड जो आयंस है उनको भी रिपेल करती है, उनको पास नहीं होने देती। तो उन्होंने बोला था कि अब जो जितने भी मॉलिक्यूल्स मिनरल्स हैं वो पास कैसे होंगे, वो सेल जो मेम्ब्रेन है मेम्ब्रेन के थ्रू अंदर साइटोप्लाज्म में एंटर कैसे करेंगे, वो एंटर करेंगे with the help of protein की लेयर। तो इन्होंने बोला कि प्रोटीन की लेयर जो होती है वो दो लेयर प्रेजेंट होती है, एक ऊपर होती है जैसे कि यहाँ पे मॉडल में दिखाया है, एक जो होती है ऊपर होती है यानी आउटर वाली, और एक होती है इनर लेयर। दो लेयर होती है एंड बीच में क्या होती है, लिपिड बाई लेयर होती है। तो इधर कितनी लेयर प्रेजेंट होगी इन टोटल? टोटल इन्होंने बोला था तीन लेयर्स का बना हुआ होता है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन। थ्री लेयर्स होती है। सबसे पहले आती है प्रोटीन की लेयर, देन आती है लिपिड की बाई लेयर, लिपिड की बाई लेयर, देन आती है एक और प्रोटीन की लेयर। बट जब एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए तो पता चला कि ऐसा कुछ नहीं है कि प्रोटीन की पूरी लेयर प्रेजेंट होती है यहाँ पे ऊपर। तो ये क्या था, ये जो मॉडल था ये कर दिया गया था रिजेक्टेड, क्योंकि एक्सपेरिमेंट्स को इसने सेटिस्फाई नहीं किया था। उसके बाद जो था, उसके बाद मॉडल निकाला गया, sandwich model के बाद निकाला गया निकोलसन एंड सिंगर का, सिंगर एंड निकोलसन का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। जैसे कि इसके नाम में ही क्या है, fluid mosaic, fluid mosaic model. Fluid mosaic model जो था ये निकाला था सिंगर एंड निकोलसन ने। इन्होंने बोला था कि एक मोज़ेक लाइक स्ट्रक्चर होता है, मोज़ेक लाइक स्ट्रक्चर होता है हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, उसमें एम्बेडेड होते हैं सारे के सारे प्रोटीन्स, ना कि लेयर होती है। तो उन्होंने भी क्या बोला था कि लिपिड बाई लेयर प्रेजेंट होती है, लिपिड बाई लेयर प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट होती है। ये क्या होती है? हाइड्रोफोबिक होती है, तो नेचर ही होता है लिपिड का, हाइड्रोफोबिक होता है नेचर में, वाटर को रिपेल करता है। और इसके अंदर क्या एम्बेडेड होते हैं? इस लेयर में एम्बेडेड होते हैं, एम्बेडेड होते हैं सारे के सारे प्रोटीन्स। प्रोटीन्स एम्बेडेड होते हैं, पूरी लेयर में प्रेजेंट नहीं होते। इन्हीं प्रोटीन्स को हमने क्या नाम दिया है? ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स या फिर चैनल प्रोटीन्स। ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स जो होते हैं इनमें क्या होता है? डिफ्यूजन के थ्रू, डिफ्यूजन के थ्रू सिंपल ट्रांसपोर्ट होता है मॉलिक्यूल्स का, जबकि जो चैनल प्रोटीन्स होते हैं इनमें एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, एटीपी यूज होती है। जबकि जो नॉर्मल ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स है ये केवल डिफ्यूजन के थ्रू ही क्या करते हैं, जो भी हमारे मॉलिक्यूल्स हैं, मिनरल्स हैं, आयंस, उनका ट्रांसपोर्ट करते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर। तो उन्होंने यही बात बोली थी कि जो लिपिड बाइलेयर है उसके अंदर एम्बेडेड है प्रोटीन्स, ना कि पूरी की पूरी प्रोटीन की लेयर प्रेजेंट है। जब एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए गए तो एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू पता चला कि जो इनका मॉडल है वो सारे एक्सपेरिमेंट्स को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसलिए मॉडल जो है क्या कर दिया गया, ये एक्सेप्ट कर लिया गया मॉडल। इसलिए इस मॉडल को एक बेटर मॉडल माना जाता है, क्योंकि इन्होंने बोला था कि जो प्रोटीन्स है वो एम्बेडेड होते हैं, पूरी लेयर नहीं होती। अगर पूरी की पूरी लेयर ही प्रोटीन्स की होगी तो फिर सेमी परमिएबल कैसे हुआ, है ना। तो इसलिए इस मॉडल को एक बेटर मॉडल माना जाता है sandwich model से।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।